नमस्कार साथियों, KeyFact में आप सभी का स्वागत है। होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज फिर से हम बात करने वाले हैं operation sheesh mahal पे। operation sheesh mahal में जो एक सबसे बड़ा खुलासा हुआ है वो ये हुआ है कि एक है Honourable CM मैडम। अब Honourable CM मैडम कौन है? सीएम है केजरीवाल, तो Honourable CM मैडम कौन होंगी? केजरीवाल की पत्नी। ठीक आपने समझा, नाम है सुनीता केजरीवाल। केजरीवाल भी आईआरएस रहे हैं, नौकरी छोड़ दी है। सुनीता केजरीवाल भी आईआरएस रही हैं और 2016 या 2017 तक नौकरी की, उसके बाद उन्होंने रिजाइन दे दिया। तो दोनों आईआरएस हैं, तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट से हैं, तो बहुत भली भांति जानते हैं कि किस तरीके से टेंडर निकालना है, किस तरीके से चीजों को अंजाम देना है, किस तरीके से चीजों को छुपा करके करना है ताकि किसी को पता न चले। लेकिन टाइम्स now के खोजी पत्रकारों ने यह मामला खोज निकाला और खोज निकाला तो उसके बाद इसको लेकर के रोज सरकारी दस्तावेज के खिलाफ के हिसाब से खुलासे हो रहे हैं। कोई हवा में बातें नहीं हो रही हैं, सब सरकारी दस्तावेज में दर्ज है। तो सुनीता केजरीवाल ने ही शीश महल को बनाने के लिए सारे दिशा निर्देश पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों को दिया। सुनीता केजरीवाल ने ही बताया कि किस तरीके से 10 करोड़ से कम के टेंडर निकालो ताकि ऊपर तक ये फाइल ना जाए। देश में कोरोना काल चल रहा था, दिल्ली के लोग मर रहे थे, दिल्ली में हॉस्पिटल और ऑक्सीजन और बेड की कमी थी। उस समय arvind kejriwal और उनकी मैडम यानी Honourable CM madam शीश महल बनवा रही थी, सपनों का घर बनवा रही थी। जब यह खुलासा हुआ तो बेशर्मों की तरह आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता और नेता आकर के टीवी पे और प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोलने लगे कि जी ये तो घर पीडब्ल्यूडी ने बनाया है, सीएम को घर की जरूरत थी, घर गिर रहा था तो प्लास्टर गिर गया था, तो ऐसे हो गया था, तो घर 100 साल पुराना था, ये सब सारी तरीकों की दलीलें दी। तो जब मकान पीडब्ल्यूडी ने बनाया, जब आपका बंगला पीडब्ल्यूडी ने बनाया, तो Honourable CM मैडम दिशा निर्देश किसको दे रही थी? जो विजिलेंस के अधिकारी हैं, आईएएस हैं राजशेखर जी, उन्होंने जब जांच की तो इसका पता चला कि दिशा निर्देश Honourable CM मैडम दे रही थी। तो सीएम मैडम कौन, किस हैसियत से, किस पद पे, क्यों दे रही थी दिशा निर्देश, यह बताना चाहिए आम आदमी पार्टी को, यह बताना चाहिए केजरीवाल को।
इसी बीच में सुप्रीम कोर्ट का आदेश आ गया। आदेश आ गया तो रातों रात विजिलेंस के अधिकारी को का ट्रांसफर कर दिया गया, यानी राजशेखर जी का ट्रांसफर कर दिया गया। हालांकि दो ही दिन बाद केंद्र सरकार उसके, उसको लेकर के अध्यादेश आई, लेकिन जो ये दो तीन दिन का टाइम पीरियड मिला, इसी में आम आदमी पार्टी का जो मंत्री सौरभ भारद्वाज है विजिलेंस डिपार्टमेंट का, उसने क्या किया, राजशेखर जी के ऑफिस में रात को दो बज के चौंतीस मिनट पे चोरी करवाई। और किसकी चोरी करवाई? फाइलों की चोरी करवाई। और राजशेखर जी के ऑफिस के अंदर शराब घोटाले की भी फाइलें हैं, अन्य घोटालों की भी फाइलें हैं और साथ के साथ इस बंगले की भी फाइल थी। आम आदमी पार्टी को क्या जरूरत पड़ गई थी कि रात को दो बज के चौंतीस मिनट पे फाइल चोरी करवा रही है? अच्छा, बहुत सारे लोग सोचेंगे कि ये आरोप है क्या? नहीं, आरोप नहीं है। इसको लेकर के तीन सीसीटीवी फुटेज आ चुके हैं और आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने देख भी लिया होगा। अब कुल मिलाकर के फाइल गोल गोल घूमते हुए, जांच होते हुए और अन्य सारी चीजें होते हुए एलजी साहब के पास पहुंच गई है। अब एलजी साहब इस पे क्या निर्णय लेते हैं, क्या नहीं निर्णय लेते हैं, आगे क्या होता है, अब तो देखने वाली बात है। लेकिन जिस समय मैं वीडियो बना रहा हूं उस समय तक अभी इस फाइल पे कोई निर्णय नहीं हुआ था कि फाइल सीबीआई को जाएगी या क्या होगा। हो सकता है कि वीडियो जब रिलीज हो रही हो तो तब तक कुछ आदेश आ गया हो। अच्छा, पर्दे आठ आठ लाख के, बाईस टीवी, चार चार लाख के कमोड, ये सब कुछ चल रहा था। और रिमोट कंट्रोल किसके पास था? मैं पर्दों का रिमोट कंट्रोल नहीं कर रहा हूं, शीश महल का रिमोट कंट्रोल। शीश महल का रिमोट कंट्रोल था सीएम arvind kejriwal और गिरगिटानंद की पत्नी sunita kejriwal के पास। अब sunita kejriwal किस हैसियत से काम करा रही थी, ये आम आदमी पार्टी अभी तक नहीं बता पा रही है। दूसरी चीज कि बहुत सारे पेड़ काटे तो एनजीटी का भी मामला चल रहा है केजरीवाल के ऊपर। इसके अलावा नक्शा बिना पास करवाए हुए arvind kejriwal ने वो घर बनाया, वो मकान बनाया या वो शीश महल बनाया, उस पे भी कोई जवाब नहीं है। साथ के साथ बाईस ब्यूरोक्रेट्स के मकान तोड़े गए सिर्फ इसलिए कि arvind kejriwal का जो बंगला बन रहा है वो बंगला प्रधानमंत्री का जो आवास है उससे भी बड़ा दिखना चाहिए। इसीलिए कहते हैं दोस्तों, जब किसी को, किसी सनकबाई वाले सनकी व्यक्ति को सत्ता मिल जाती है तो वो उसकी हनक में क्या-क्या करता है यह दिल्ली में स्पष्ट दिखाई दे रहा है, स्पष्ट सुनाई दे रहा है और जांच में भी आ रहा है। सोचिए, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आता नहीं है कि ताबड़तोड़ ट्रांसफर पोस्टिंग शुरू हो जाती है, धमकी दी जाने लगती है। आठ आठ अधिकारी जाते हैं एलजी साहब के पास कि साहब हम किसकी बात माने, ये तो साफ साफ धमकी दी जा रही है, गाली गलौज किया जा रहा है, महिला आईएएस अधिकारियों के साथ भी गाली गलौज कर रहा है सौरभ भारद्वाज।
ये मेरे आरोप नहीं है, ये दिल्ली के आईएएस अधिकारियों ने आरोप लगाया है दिल्ली के केजरीवाल सरकार के मंत्रियों के ऊपर, आम आदमी पार्टी के विधायकों के ऊपर। अब इस पे क्या एक्शन होना है यह भी देखने वाली बात है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि दिल्ली में ब्यूरोक्रेट्स जो है उनके ट्रांसफर और पोस्टिंग का अधिकार सरकार के पास होना चाहिए, चुनी सरकार है, फलाना ठिकाना, सुप्रीम कोर्ट ने सोचा कि बड़ा मामला सीधा है। उसी दिन मैंने लाइव करते हुए कहा था कि यह मामला और फंसा दिया सुप्रीम कोर्ट ने, क्योंकि लैंड केंद्र के पास, लॉ एंड ऑर्डर केंद्र के पास, पुलिस केंद्र के पास, और प्रमुख सचिव केंद्र नियुक्त करता है, क्योंकि प्रमुख सचिव जो दिल्ली का होता है वो सबका प्रमुख सचिव होता है, और उन्हीं को लेकर के सारी लड़ाइयां हैं। तो बात सुलझेगी कैसे? और वही हुआ, आदेश के ठीक दूसरे दिन फिर केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट गया और उसके ठीक एक दिन बाद ही, दो दिन बाद ही केंद्र सरकार अध्यादेश लेकर के आई। जब अध्यादेश लेकर के आई तो केजरीवाल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट की बेइज्जती है, जबकि अब से पहले 32-33 बार सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के खिलाफ केंद्र सरकारों ने अध्यादेश लाया है। इसलिए लाया है क्योंकि उनको पता है कि इसमें क्या गड़बड़ियां हुई हैं। हालांकि कुछ अध्यादेश गलत भी आए हैं, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि नहीं गलत अध्यादेश नहीं आए, लेकिन आए हैं। लेजिस्लेटिव का के पास अपनी पावर है। सुप्रीम कोर्ट कोई भी फैसला दे करके निकल नहीं सकता कि नहीं उसने फैसला दे दिया तो सब कुछ सही ही है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने पैरा 75 पे साफ-साफ लिखा था कि अगर केंद्र सरकार कोई कानून लेकर के आती है तो यह आदेश स्वतः रद्द हो जाएगा। एलजी साहब पे तमाम आरोप लगते रहते हैं कि एलजी साहब फाइल नहीं क्लियर करते हैं, फलाना नहीं करते हैं, ठिकाना नहीं करते हैं। सबको पता है कि दिल्ली जो है वो केंद्र शासित प्रदेश है, साथ के साथ स्पेशल स्टेटस है उसको, क्योंकि वो भारत की राजधानी भी है। लेकिन शराब घोटाला हो, चाहे बंगला हो, चाहे शिक्षा विभाग हो, जहां पे भी देखेंगे आप, इनकी पार्टी के नेताओं ने बड़े-बड़े घोटाले किए हैं, बड़ी-बड़ी मनी लॉन्ड्रिंग की है। जेल में है ना मंत्री, किसके मंत्री जेल में है? वही लोग जेल में हैं जिनको arvind kejriwal भारत रत्न देता था, जिनको अन्य सारी चीजें बताता था कि ये सबसे कट्टर ईमानदार हैं, वो जेल में हैं। जेल में क्यों हैं? अभी एक आया है बयालीस दिन के मेडिकल लीव पे छूट करके, फिर उसके बाद जाएगा। उसके ऊपर तमाम तरीके के बैन लगा करके कोर्ट ने उसको जमानत दिया है कि मीडिया में बात नहीं करोगे, मिलोगे नहीं, गवाहों से नहीं करोगे, दिल्ली छोड़ के जाओगे नहीं, पासपोर्ट जमा करो, सारी बातें कही हैं। क्यों कही? सुप्रीम कोर्ट ने कहा। इसके ऊपर आम आदमी पार्टी कभी जवाब नहीं देती है, लेकिन वो चाहती है कि मैं पूरे संसार को भ्रष्ट बना करके मैं ही शासन करूं, और आरोप लगा करके माफी मांगना और भागना इनका पुराना सगल है। आरोप लगाते हैं, भाग जाते हैं, कोर्ट में मामला जाता है, माफी मांग लेते हैं।
तो सीएम मैडम के चक्कर में arvind kejriwal अब फंसे हैं बुरी तरह। हालांकि इस व्यक्ति को जेल जाना तय है, जितना दिन टल रहा है उतना दिन टल रहा है, और यह भली भांति जानता है कि मैंने जितने गड़बड़ झाले किए हैं उसमें जेल जाना है। और मजे की बात देखिए कि अब operation sheesh mahal और उस बंगले पे, शीश महल पे arvind kejriwal ने अब तक एक लाइन नहीं बोला। उसको भी पता है बोलते ही फंस जाऊंगा, क्योंकि कांड तो मैंने किया है कोरोना काल में, गबन तो किया है मैंने कोरोना काल में। अगर केजरीवाल ने कुछ गबन नहीं किया है, इतने आरोप हैं, इतना झूठ बोल रही है भाजपा या जांच एजेंसियां, तो केजरीवाल को अपना घर खोल देना चाहिए मीडिया के लिए, जा करके देख लो भैया कि हमारे घर में क्या है, सब भाजपा वाले झूठ फैला रहे हैं, लेकिन जानते हैं कि पोल खुल जाएगी। तो क्या इतने दिन तक arvind kejriwal के वो 8 लाख वाले पर्दे बदल करके 400 वाले पर्दे लग रहे हैं उसके घर में, 4 लाख वाला कमोड बदल करके अब 5000 वाला कमोड लग रहा है। यह भी देखने और समझने की बात है दोस्तों, कुछ भी हो सकता है। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि जिन अधिकारियों ने इसमें arvind kejriwal की मदद की है, चाहे वो पीडब्ल्यूडी के अधिकारी हों, चाहे अन्य अधिकारी हों, चाहे ट्रेजरी डिपार्टमेंट के हों, चाहे पैसा पास करने वाले हों, फंसेंगे वो लोग भी, और सबसे पहले फंसेंगे वही। इस बात को भी ध्यान रखने की जरूरत है। तो आम आदमी पार्टी बनाई, खूब सब्ज बाग दिखाया, लोगों पे आरोप लगाया, सत्ता पाया, और किस तरीके की सत्ता की अय्याशी और सत्ता का सुख यह व्यक्ति भोग रहा है, और उसमें इसकी आईआरएस पत्नी भी इसका साथ दे रही है। यह भी देखने वाली बात है। यह भी भारत की राजनीति में आज तक कभी देखने को नहीं मिला, सुनने को नहीं मिला, समझने को नहीं मिला। तो ये है इस व्यक्ति की करतूत, और ये खुलासे लगातार होते रहेंगे। बहुत सारे मित्रों को टाइम्स now के माध्यम से पता ही चला होगा इन सब खुलासों के बारे में, लेकिन कुछ महत्वपूर्ण चीजें थी, कुछ महत्वपूर्ण एनालिसिस थी, इसलिए मैंने किया। होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, चैनल को Subscribe करिएगा, कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो स्क्रीन पे नंबर दिया हुआ, कंट्रीब्यूट करिएगा। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।